हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे American famous poet Maya Angelou की एक पोम के बारे में, which is caged bird, जिसका कंप्लीट नेम है I Know Why The Caged Bird Sings. ये पब्लिश हुई थी 1983 में इनकी एक कलेक्शन में जिसका नाम है Shaker Why Don't You Sing. ये पोम फ्री राइम और फ्री वर्स में लिखी गई है, मतलब कि इसमें कोई राइमिंग स्कीम फिक्स्ड नहीं है और ना ही फिक्स्ड स्टेंजाज हैं। ये सिक्स स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड है स्टेंजाज में, बट इनकी लाइन फिक्स नहीं है। और इसकी थीम है फ्रीडम वर्सेस कैप्टिविटी। इस पोम को और अच्छे से समझने के लिए आपको इसकी बेसिक थीम का पता होना चाहिए। यहाँ पर हमारी पोएट माया एंजेलो ने दो तरह की बर्ड्स को डिस्क्राइब किया है, एक जो caged bird है और दूसरी जो free bird है। Free bird को अमेरिका के वाइट पीपल से कंपेयर किया गया है, जैसे वो अपनी आज़ादी से जी रहे हैं। On the other hand caged bird को कंपेयर किया गया है अमेरिका के ब्लैक पीपल से, मतलब कि अफ्रीकन्स। और आपको पता है कि उस टाइम पे जब माया एंजेलो जिंदा थी और वो लिख रही थी तब कलर डिस्क्रिमिनेशन कितना था, और उसी को बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से माया एंजेलो ने अपनी इस पोम के थ्रू हम सबको दिखाया है। इस ब्यूटीफुल सी पोम को स्टार्ट करने से पहले माया एंजेलो हमारी जो पोएट हैं उनके बारे में हम कुछ बातें जानते हैं। वो 4 अप्रैल 1928 को बॉर्न हुई थी और 28 मई 2014 she has died. Maya Angelou American poet होने के साथ साथ एक मेमोरिस्ट और सिविल राइट एक्टिविस्ट भी थी। उन्हें 3 बार ग्रैमीज अवार्ड उनके स्पोकन वर्ड एल्बम के लिए मिला है। इसके साथ ही साथ उन्होंने 7 ऑटोबायोग्राफीज लिखी हैं, 3 बुक्स लिखी हैं एसेज पे। उन्होंने बहुत सारी पोइट्रीज लिखी हैं और बुक्स पब्लिश करवाई हैं। साथ ही साथ उन्होंने काफ़ी सारे प्लेस, मूवीज़ और टेलीविज़न शोज़ में भी काम किया है और उनके फेमस वर्क हैं I Know Why The Caged Bird Sings, जो आज हम रीड करेंगे, and second On the Pearls of Morning. यहाँ से अब हमारी पोम स्टार्ट होती है। A free bird leaps on the back of the wind. एक आज़ाद पक्षी कलाबाजियाँ करता है, उड़ता है खुली हवा में। And floats down stream till the current ends, और तब तक उड़ता है झुककर जब तक कि हवा का डायरेक्शन उसे डिस्टर्ब नहीं करता या रोकता नहीं है। And dips his wing in the orange sun rays, वो अपने पंखों को झुकाता है, dips his wing in the orange sun ray, जो सूरज की किरणें होती हैं उनके बीच उनको झुकाता है। And dares to claim the sky, just because वो एक free bird है इसीलिए वो इतना डेयर रखता है कि वो पूरे स्काई पे अपना रूल कर सके। और यहाँ पर ये जो free bird है वो वाइट अमेरिकन पीपल को प्रेजेंट कर रही है जैसे वो रहा करते थे अमेरिका में उस टाइम पर। अब हमारी writer Maya Angelou cage bird के बारे में बात करेंगी जो कि रिप्रेजेंट करता है black people of America of that time.
एक free bird जो कहीं पे भी उड़ सकता है, वेयर एज अनदर जो नहीं उड़ पाता, उसके लिए बोला गया है but a bird that stalks down his narrow cage. एक बर्ड जो गुस्से में एक छोटे से केज में, नैरो केज में नीचे की तरफ बैठा है and can seldom see through his bar of rage. In lines में ये बताया गया है कि वो जो केज बर्ड है वो अपनी गुस्सों की सलाखों के पीछे बियॉन्ड नहीं देख पा रहा, शायद ही कभी उसने देखा होगा through his bar of rage. His wings are clipped and his feet are tied, means उसके पंखों को काट दिया गया है और उसके पैरों को बांध दिया गया है। उस पिंजरे ने उसको उड़ने से रोक रखा है, इसीलिए ये लाइंस हमारी पोएट बता रही हैं। So he opens his throat to sing, क्योंकि अब उस बर्ड के पास करने को कुछ नहीं है, इसीलिए उस बर्ड ने अपने थ्रोट को ओपन किया है, अपनी चोंच को, अपनी बीक को ओपन किया है अपने दर्द को लोगों तक पहुंचाने के लिए कि उसे भी फ्रीडम चाहिए। अब इन लाइंस में बताया गया है कि वो केज बर्ड्स क्या गाते हैं। तो यहाँ बोला गया है the caged bird sings with a fearful trill of Thingsunknown. वो उन चीज़ों के बारे में बात करते हैं या लिखते हैं जैसे कि ब्लैक अमेरिकन पीपल उस टाइम पे लिखा करते थे, जिनसे वो डरते भी थे और वो उन्हें जानते भी नहीं थे। Still they were demanding because freedom तो कभी उन्होंने टेस्ट की नहीं, बट लॉन्ग्ड फॉर स्टिल, फिर भी वो उस चीज़ की डिमांड कर रहे थे। And his tune is heard on the distant hill, और उसकी आवाज़ इतनी तेज़ है कि वो दूर दराज हिल्स तक भी जा रही है। For the cage bird sings of freedom, और वो डिमांड किस चीज़ की कर रहे हैं? सिर्फ और सिर्फ फ्रीडम की, जिसको अभी तक उन्होंने टेस्ट भी नहीं किया। यहाँ पर यह बताया गया है कि जिस तरीके से वाइट अमेरिकन पीपल रहते थे, उनको जो राइट्स मिले थे वो equal rights black American people को भी मिलने चाहिए थे। सिमिलरली जैसे यहाँ पर free bird और केज बर्ड में डिस्टिंक्ट दिखाया गया है, वैसे ही केज बर्ड की सिंगिंग के थ्रू हमें ब्लैक अमेरिकन पीपल का पेन शो किया जा रहा है। The free bird thinks of Anotherbreeze. यहाँ पर फ्री बर्ड्स के बारे में बताया गया है कि एक तरफ तो वो केज बर्ड बहुत परेशान है, बट यहाँ पर जो free bird है वो एक और ब्रीज के इंतज़ार में है। And the trade winds, trade winds वो विंड्स होती हैं जो ईस्ट से वेस्ट की तरफ ट्रीज से होते हुए गुजरती हैं।
And the fat worms waiting on a drawn bright lawn, जो ब्राइट लॉन है वहाँ पर मॉर्निंग के वक्त फैट वॉर्म्स वेट कर रहे होंगे मॉर्निंग होने का, और वहाँ पर वो उस वक्त उसको जाकर खाएगा। तो आप देख रहे हो कितना ईजी है free bird के लिए सब कुछ, फ्लाइंग एंड इंजॉइंग, साथ ही साथ खाने की भी कोई टेंशन नहीं। And that's why he say and he names the sky his own, और वो पूरे स्काई को अपना मानता है और उस पर फ्लाई करता है।
But a caged bird stands on a grave of dreams. But वो जो केज बर्ड है वो अपने कब्र के सपनों पर खड़ा है। And his Shadowshouts on a Nightmarescream. और उसे रात के वक्त भी चैन से नींद नहीं आ रही है। उसके नाइटमेयर में वो चिल्लाता है और क्या सोचता है, his wings are clipped and his feet are tied. मतलब उसके विंग्स को काट दिया गया है और उसके फीट को बांध दिया गया है। So he opens his throat to sing, और वो फिर से ही अपना गला खोलता है, मतलब यहाँ पर वो चिल्लाता है और अपनी बात लोगों को बताता है। इस लास्ट स्टैंजा के साथ वही लाइंस रिपीट होती हैं। The caged bird sings with a fearful trill of the Thingsunknown. अभी भी वो केज बर्ड सिंग कर रहा है, गाते गाते डर भी रहा है, और गा किस चीज़ के लिए रहा है? उन्हीं अननोन चीज़ों के लिए, बट लॉक फॉर स्टिल, अपनी आज़ादी के लिए। And his tune is heard on the distant hill, उसकी आवाज़ अभी भी उन दूर दूर हिल्स तक आ रही है। For the caged bird sings of freedom, जो वो अपनी फ्रीडम के लिए गा रहा है। आई होप आपको ये beautiful poem written by Maya Angelou बहुत पसंद आई होगी। Best of luck dear learners. I hope you like this video. Thanks for watching.